राच्छी से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए कुछ तुम कहो, कुछ हम कहे लेके लिए से जुड़े रहने किजिए और रहने के लिए और बेल आइकेन पार रहने काम लिए आपासफ। तो यहां से निकल चले माले नहीं नहीं वह बारिश ज्यादा तेज है लेकिन और नहीं चलेगा पिछली बारिश में भी मुश्किल से पानी का प्रेशर संबाल पाया था और इस साल भी अच्छी बारिश के आसार नजर आ रहे हैं अब तो बांद की रिपेरिंग होनी ही चाहिए और रिपेरिंग करने के लिए पहले बांद का पानी निकालना सकती हैं अरे बांद टूट जाएगा तो सारा गाउ बर्बाद हो जाएगा विशनों प्रताब जी के खेट में तो उसे तरफ हैं नहीं नहीं मेरे खेटों की कोई फिकर मत करो गाउ सलामत रहे बस बोलिए विरिंद प्रताब जी आप क्या कहते हैं मुझे मन्जूर नहीं ह उमसे कहिए कि उनका जो भी नुकसान होगा मैं भरपाई कर दूँगा विकारी सावज अक्का हमको क्या भी देंगे हमको यह तो गाउं की बहले की बात करें रूद्र प्रताब यह क्या गाउ गाउ लगा रखा है तुमने उस वक्त कहां थे यह गाउवाले जब मेरे साथ जुल्म हुआ था जब हमारे गर में आग लगी थी उस वक्तों कोई नहीं आया आग मुझाने तुम जी अतनलों जाओ यहां से वाला काट के रहें तुमका और को यहां पर नहीं रहेगा जाए यहां से एक पूरब है को दूसरा पस्चे मार ना इन दोनों में कभी मेल होगा ने कभी इस गाउंगा कुछ पला होगा बिल्कुल ठीका चलो भाई ज़िए जागोबिन उन्हें कुछ चाहिए अपने आप तो तेरे मालिक एक लास पानी भी नहीं मांगेंगी पूछुँँगा तो हमेशा के तरो ना ही बोलेंगे पानी लाऊं सब्साब जी तो तो मारे मलकिन ने दवा ले ली मुझे तो पहले यी पता था मालकिन आपके पुछेंगी आप उनके दावा का पुछेंगे मुझे तो कोई पूछ था ही नहीं दूदलाओं गर्मा गरम है नए गोविन तुम्हें काम करो पुरोईत को बुला लाओ एक तो शनी की महादशा चल रही है कहां चल रही है उपर से शुकर लिछले स्थान पर बैठा हुआ है मन की शांती हो कैसे सकती है इसलिए तो आपको बुला है ना पंडी जी आप ही कुछ उपाए बताए बताए उपाए तो मैं पिछले पांस साल से बता रहा हूं लेकिन जजमान मेरी बाथा में शाटाल देते हैं देखिए मेरा कहना मानिए अपना सस्थी पूरती का उत्सो मनाईए सारे नाते रिष्टेदारों को बुला कर नौगरों की शांती का पाट करवा दीजिए घर में रौनक होगी तो बीबी जी की तबियत जो नरम गरम चल लगी है ना वो भी अच्छी हो जाएगी ठीक ही तो है साब जी कुछ नहीं है तो मालकीन की तबियत का खायल करके तो मान जाएए ठीक है नोविन बुलानो सबको आपके अलावा वहां सभी लोग आ पहुचे होंगे क्या सूचेंगे वो लोग क्या बिलकुल पड़ी नहीं है आपका कौन सा बाबुजी के सब खुन का रिष्टा है अफो तुम भी कैसी बाते करें रतना ऐसा कोई भी निस सोचेगा और सभी जानते हैं बाबुजी की काम सब्सक्राइब करें अच्छा तुम फिकर बत करो मैं जल्दी आ जाओगा अच्छा अरे मेरे आने तक तुम और मंगला तो होई ना काड़ी जाने के सिंदल भी होगया कहा चाले गए टिक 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 लो पाला अब यह मंगला का रहे गई इसक्यूज मी में आव् प्लीज्व मिए इसके सबीने हो पैले और यह कैप्सव उसकाने कि बाड़ ती किया है टिक बाब ऑब यह ले Cambod है वाए डिक सक्राइब करें यह निकल जाएगी मंगला को लीन भी kurate我就 के बाँा गथ वह बखुआ का पाइश्या थे वॉर्यवा लव यू टीके सी यू सूट पाबा लव यू टू बाइव अब आपका फिर खाल एक तो पकी गया होगा अरे तुम यही बेखणा हूं बिखाया ने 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 बिटिया आने से पहले खेच से गन्ना तो मंगवा लो यह तो पहले ही पताता है नहींट भींटिया कि आने से पहले है मेने खेच से गन्ना मंगवा लीए अप बाई' यह लूँ भाई किश्वाडी दी लीके लिखयर है cya अधु qualify किश्व गडी तुम तुम्हारी डॉक्टरी काहां तक पहुंची एपना चोटू है ला चोटू पहली से दूसरी से तीसरी से चाउती में पहुंच गया लेकिन मंगला बीटिया कि डॉक्टरी अभी तब पुरी नहीं हुई अरे गुवेंड डॉक्टरी करने के लिए पांच साल लगते है छोड़िये छोड़िये कोई अगर दिल लगा कर पड़े ना तो साल दो साल बहुत हो गए यह सब आपके लाड़ प्यार का नतिजा है क्या कि आपने मुझे बिगाड कर रखा है वह कैसे मेरी हार बात मान लेते हैं आप कौन सी बात मनवानी है मुझसे आइडिया है क्यों आप दद्दू की शुष्टी पूर्ती के मौके पर हम दद्दू और दादी मा की शादी फिर से करा दें का सुने दुन मेरी प्यारी ते ददिया बनी दी दिया है कराट लुद्धा अब जो किया ये शही घुटक्टे का विए अब शुटक्ष आई पर चाहिए अब जाड़ा का पैसे अब अब बाबुजी आपका नाश्ता कर दो कुछ फिला पिला कर चुप करा बेकार में कुछ इलवा रहा है इसलिये चिलवारो तैजी ताकि उस घर का शौर इस घर में सुना एशौर नहीं है रुड्र बाबू यह तो खुशियों का राग है सुना है उस घर के मालिक और मालकिन फिर से शादी कर रहा है हाँ कबर में लटक रहे हैं बुठे बुड़िया के और शादी रचाने चले हैं अरे फेरे फेरते ही राम नाम सत्य हो जाएगा मां यह कहने बखसे में रख देती हूं मां इंदर भीया की याद आ रही है बच्ची साल बीद के इस बात को आपको अभी उनकी याद सताती है हाँ बीटी इंसान चले जाते हैं उनकी याद रह जाती है जिस तरह पच्ची सालों से इस अंजीर इस ढबे में बंद है उसी तरह उसकी याद मेरे दिल में कैद है काश मैं इंदर के परिवार को एक बार दीख पाती है बस एक बार आपकी वज़े से आपकी जित की वज़े से मालकी नहीं तनी दुखी है अरे पच्ची साल गुजर गए उस बात को अब तो गुसा दुख दीजिए मालकी ने एक बार इंदर बाबो के परिवार को देखना चाहती है वो जो इस घर की सुक शांती मान सम्मान सबको मिट्टे में मिला कर चला गया उसके लिए तुमारी मालकीन को क्यो इतना प्यार उमणा रहा है वो बेचारा तो इस दुनिया में ही नहीं रहा उसके लिए बुरा वला मत बोलिए वही दुनिया में नहीं रहा तो किसे देखना चाहती हो क्यों बेटा नहीं रहा तो उसके बाल बच्चे क्या हमारे बच्चे नहीं रहे आज तक नहीं रहे तो आज अचानक क्या हो गया ह अब तक जीने की एक आस्ती थी मन में लेकिन अब लगता है उन्हें देखे बगारी मर जाओकी मां मां सुनो तो मंगला जाओ गोविन जाओ मुंबई वालो को भी थार भेज़ दो जाओ आदेखे बच्पन पड़ा है और आगे जवानी खड़ी है आज हम एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे और कल नजाने कहां होंगे I'm really sad this is the last day of college hey you by the way we'll miss you we'll really miss you Miss Jaitley किसो गली सिदगर आरर, दीवान ice, मैं हावाारा सब का दिल चुराखे मैं चला क्या पता, क्या खबर क्या पता, क्या खबर किस गली किस ढगर आरारारारारा मैं ती बाना मैं आवारा सबका दिल चुरा के मैं चला पुराना कृकेटर का वाजकर But we are very, very sorry to tell you There is no one greater than अपना सचेंट एंदुलकर Hey! खुबसूरत जवा दिल लशी लड़किया चाहती थी मुझे सब हसी लड़किया खुस्तल वाली खेड़की के पिछे करना इंतजार याद आई वो अदा, वो हसी वो अदा, वो हसी, वो हराव वो नजर आरारारारारारारारा मैं दिवाना बतावारा सबका दिचुदा के मैं चला करना दिच्वाना अधिरस्तल वालो ने अखों में चला जिल विलाई मंजिलों की रौशनी दिखाए धीरे धीरे उमीद जगाए सब को सबका रस साब उलाए कुछ तो बिंदास है, कुछ फरेशान है, वक्त की बात से सारे अंजान है दुनिया में नाम कमाई, जाने कौन स्थार बन जाई अब शुरू हो गया, अब शुरू हो गया, जिन्दगी का सफर आला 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 मैं दीबाना मैं दो भारा, सबका दिल चुदा कि मैं चला यह लो मा, है है है, है है है, आई ग्राजुएरेड, वो, अब शुरू हो, माम, यह कहां जाने की तयादी, मत बताना मा, तुमी सोचो, अब वार नासी, नहीं, वेश्टू देवी, बिल्कुल नहीं, वैसे हमारा ऐसा कोई रिश्यदार भी नहीं, जो हमें अपने घर बुल मैं मा से ही पूछ रहा हूँ, तु ही बीच में बार-बार भूंदी रहती है, फूल, मा, आप लोग कहा जा रहे है, आप लोग नहीं, हम सब लोग, हम सब, तुम्हारे दादाजी की यहां, हां, दादाजी की घर, हां बेटा, इतने सालों बाद उनकी यहां से चिट्थी आ ऐलो, हम मुभई से आए है, ऐए हए, आये, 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 एए, आये, आये, पैक्यो, सामान अन्दर, सामान तो आता ही रहेगा, आप लोग पहले अंन्दर तुचे लिए, आये, आये, शालो, मा, आये, आये, आई ये मलकिन मलकिन उठिये तो देखे तो कोन है मुंबई बाले आये हैं आई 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 इपा है ना कौन सी ग्लस में हो एट में जीती रहो और तुम अबे जी मैंने एलल्बी किया है याने के इंजिनियरिंग नहीं वकील मुझे तो पहले ही पता सा देखो ना ऐसे हीरी जैसे बच्चों का सुख देखना मेरे इंदर के भाग में नहीं लिखा था अरे ये क्या है मलकिन खुद तो जित करके इन लोगों को यहां बुलाया और खुश होने के बज़ा खुदीर हो रही है डाक्टर ने क्या कहा है खुब खुश रहो कहा या नहीं इनको इनका कमरा दिखा रहा है आईए चलिए नमस्ते बहू यह सारा घरी तुमारा है हुश रहो काश की इंदर के रहते मिलती है तो तुझे कुछ और आशिरवाद दे पाती मैं लेकर जैसे बगवान की बरसे थक गये होंगे ना सफर में जी कितना लंबा सफर है कोई बात ने बाराम कीजिए सुबह उर्थे में आपको बढ़ियासा नाष्टा किलाओंगा अरे ऐसा नाष्टा किलाओंगा की किलाओंगा लेकर आचे किलाओंख ग glow किराओंगा सुबहो ची उर्थे सुबहो टांड़ ऑभव आूबह कवज है किलाओंग भ। कर दोड़ा है जो झाल झाल हाँ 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 वो आपके दादजे अभी नीन से जा गए है न इसलिए वो थोड़े से हाँ सुबह तक सब ठीक हो जाएगा आप लोग अब आराम कीजिए अब हम यहां नहीं रहेंगे माँ सुबह होती ही लट जाएगे अभे माँ घर बुला के बेज़त करने का क्या मतलब इन्होंने हमें प्यार की वज़े से नहीं बुलाया अपनी वीमार पत्नी का दिल रखने के लिए बुला भेजाया उनकी वीमार पत्नी तुम्हारी दादी है और वो तुम्हारे दादा तुम्हारे पिता की पिता So what, Ma? हमारे पास किस पाद की कमी है? बहुत बड़ी कमी है, अभे. हमारे सरपर बुज़ूर्गों का साया नहीं है, बेटा. अभे? जब तक तुम्हारे पिता जिन्दा रहे, वो हमेशा इसी कोशिश में रहे, कि किसी भी तरह, तुम्हारे दादा जी का गुस्सा शान्त करी, तुम्हें उनके करीब ले आए, लेकिन बेटा, अब ये जिम्मेदारी तुम्हारी है, तुम अब किसी भी तरह, अपने डैडी की अधूरी इच्छप पूरी करो बेटा, देखो बेटा, बड़ों के सामने जुकने से कोई जोटा नहीं होता, क्योंकि बड़ों के नाराज की जो है न, वो सिर्फ सत्ता पर होती है, बीतर की गहराई में तो बहुत सारा प्यार होता है, हाँ भीया, दादी मान ने जब मेरा हाच चुआ था, तो मेरे रोंटे खड़े हो गये थी, और तुम्हारी आखी भी तो भर आई थी न, चल्चल, मुझे ऐसा कुछ नहीं हो आ था, ऐसे ही बड़ा चड़ा के बोल रही है तू, क्या मशीन है, ना साबू, ना भुरूस, ना ब्लेड, ना पानी, आपके पोते जी जब बंबई वापच जाएंगे न, तब उनको बोल देना, ये मशीन मुझे दे जा है, उस मशीन से मैं आपकी दाड़ी, वी, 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 ये क्या कर रहा है तू, काम के दरफ द्यान दे, माफ करना, माफ करना, कौन ही सुभी-सुभी, हावास कर रहा है, मर गया, मर गया, बज गया, टेबल की घड़ी थी, दीवार की घड़ी नहीं थी, लगता है पाज जन से नाई नहीं है, जो इतना टाइम लगा रही है, गुद मोरिंग बच्चा पाटी, ए, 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 लाइन में, लाइन में, क्यो, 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 ओ, यहां और बाफरों नहीं है, है ना गर के भीतर में, लेकिन तुम तो बच्चे लोग हो, तुम भाहर बहीं ना सकते हो, है ना, ओ, कुछ लेडिज ने देख लिया तो, यह बच्चे तो बहुत देज है, यह तुम आम लाकट पड़े, अंदर वाला बहार आगा, पाच्वरे, लाइफ ना हो तो ऐसी, किज, जब तक अंदर वाला बहार आता है, क्यों ना हमें खेल खेले, खेल? क्या हुआ क्यों रुक गए स्टेशन आ गया खेल खतम फाउल फाउल सबसे आगे मैं था ओके तुम सब जीत गए मैं हार गया वो क्या है उधर बातरूम में तो पहले क्यों नहीं बताया उसमें कुंडी नहीं है नो प्राव्म मैं गाना गाकर काम से लालूंगा लाला जा पापा थेड़ गंडे ते क्या करी थी बातरूम में ते थोड़ी न थी बातरूम में पॉल फॉल तु बहारा में तुझे बताता ही यह ब्रेटलिस की स्टायर में सास ली बिना कौन गा रहे है वही दीदी मुंबई वाला पापा ठोकर में है यह आपके मुझे चेड़े जाए सुन्दरी तुम क्यों चीक रहा है चीक तो बुदर से आएगी आपाज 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 क्या हुआ सुन्दरी सुन्दरी देखास मुंबई वाली का मुखड़ा मुखड़े के अलावा और सब कुछ देखा उसके चेहरे पे तो साबुन लगा हुआ था आ रहा है वो मुंबई मादा क्या करूं हाए कुछी कुछी होता है क्या है हाई बड़ी बुआ दाल पीशरी है बड़ी नहीं मैं चोटी बुआ हूं सॉरी पहली बार में लहना इसलिए कंफ्यूज जो अरे अरे तुम क्या अपना हाथ खराब कर रहे हो अरे इसमें हाथ खराब करने की क्या बात है अपना ही घर है वैसे भी मुझे यह सब करना होटेल खोलने का था यह वकील तो मैं यहीं धोके से बन गया चोटी बॉह एक बार बताइए घर में मिक्सर ग्राइंडर होते हुए भी आप सिलबटे पर दाल क्यों पीशरी वह इसलिए क्योंकि तुम्हारे दादा जी सिर्फ इस पर पिसी हुई दाल के ही वड़े पसंद हुआ है चोटी बॉह मुझे इतनी सी चोट लगी और आप इतना घबर आ गई जब दिल में इतना प्यार है तो कल रहा था आपने मुझे बात क्यों नहीं की कोई भी तुमसे बात नहीं कर रहा था इसलिए मैं भी चुप-चाप रहे गी पिट्टी पिस गई नेना हां अभ इसमें जरूर आपकी उंग्यों की खुश्बू भी शामल है अब है यहां रखो हूं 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 वह जी के तो बड़े संदर्बाल है बड़ी बुआ क्या फुपा जी बहुत पुराने खयालों के हैं नहीं तो क्यों नहीं यह जो एक चोटी बना रखी आपने आपकी फेस लगूंगे न इस उमर में दो चोटिया बनाके अजी उमर का चोटियों से क्या मतलब इतने खुबतुरत बाल जो है आपके जर घुम्ये तो मैं बनाकर देता हूं दो चोटिया तुम तुम बनाओगे हाँ हाँ क्यों नहीं जर घुम्ये तो असल में तो मेरा एडिया है चैंपू के अलावा शिका का इसे भी धोया कीजिएगा बिल्कुल रेशम हो जाएंगे आसानी से मिलता है मैं लाकर दूंगा हाँ अब फुपा जी देखेंगे ना तो बस देखते ही रह जाएंगे हाँ हाँ सच किना हवा डांस तैंक यू अब यही हैसल रखना अच्छा तो यह बड़े बन रहे तुम्हारे हाँ राम अभे ने चोटिया बनाने में सब भूला दिया हाँ बहुत ननी मुनी हो ना दो चोटिया लटका के घुमने के लिए ऐसा भी अभी नहीं का था हाँ यह कोई उम्र है दो चोटिया रखने पर बड़ी बुआ माने ही ने बोली इतने खुबसूरत बाल है रेशम जैसे तो मैंने अ ऐसा मैंने का था हाँ चलो मैंने का बस लेकिन चाची यह कोई जगरने की बात है अच्छा जले भूले जैसे भी हो बहार लेया और बच्चे भूके बैठे है अब मैं तुम्हारी बात हो मैं बिल्कुल नहीं आने वाली बिल्कुल नहीं आएंगी मुझे पता है आप intelligent है तभी तो मेरी आपकी जमेंगी अबया Frady Haha Sorry Sorry enquArthur hey क्या हो रहा है पुझा के लिए फूल ले रहे थी पूजा कॉन साब्या को नहीं बगवाद के लिए वो हमारे बंबे में तो फूल वाला घर पे पूल ले आता है हमारी मुदा है ओ कितने में खरीगे तुम ने मुदाह मेरा मतलब वो नहीं है देखो यह अ सब कि पिना फूल तो क्या कोई पत्ती भी नहीं तोड़ सकता क्या समझी हां और वो तुमारे बहिया कहा मुझ चुपाई बैटे नजरे नहीं आते पलटके तो देखो नाक के आगे ही नजर आएंगे रह गई ना टके क्या है कि अपनी सूरत ही कुछ ऐसी है कोबर के कंडे जैसी कमान गाइस फॉल मी नट यू इट फॉल मी तरह रूब तो देखो इसका जैसे इसके बाप का घर हो उसके बापका नहीं तेरे और मेरे बापका है नजर ने क्या समझती है अपने आपको ये कौन है डाड़ी के किसी दोस्की लड़की है बच्पन से यहां आती जाती रही है तो दादाजी की लाड़ी बन गई है तुम देखो मैं इसे कैसा सीधा करता हूँ डोंट वर्री खबरदार तुम मैंसे कोई भी उसकी तरफ नहीं जाएगा अपनी पाटी अलग उसकी अलग ये भी कोई कहने की बात है दीदी हम जीएंगे तो आपके साथ मरेंगे तो आपके साथ आखिरा कैप्टेन है हमारी गुड ओके चलो तुमनों सब फीलिंग करो और तुम बोलिं क्यों बच्को गिली डंडा चल रहा है कि अट भीडिंग फ़एंगे तो गिली डंडा इंन्टेसिंट ड्रवें किन रूजडा वरफ टोके ऑनाब है केबल टीवी है अभी अभी हमारे मैच का लाफ टेली कास हुआ था सचिन भी था साथ में सचिन टेंडूल कर चौके तो सिफ तुमने ही लगाए होंगे कुछ सिक्सर्स भी लगाए थे बट नो सिंगल्स देखो यह अपनी मुंबई में जाकर फैकना यहां नहीं चलेगा ठीक हुआ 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 ह ये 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 रिश्वत देते हो ये रिश्वत नहीं है देदी ये तो चोकलेट है है उसे और दो और दो और दो अब मुझे भी खेलने दोगे खेलना क्या इसी तरह तुम चोकलेट दो हम तुमें कैप्टन बना देंगे अब ही तुमने मुझे कैप्टन बनाया था जाओ तुम मैं इंपार बना देंगे चाट चोकलेट के लिए तुम लोगों ने इमान पेश दिया जाओ में नहीं किल दी तुम्हें साथ अरे ये तुर उटके जा रही है क्या नाम है उसका कुछ जंगला जैसा सुनाई देता है एक बार बोलके देखो जंगला खाला मंगला मंगला जंगला आए जंगला आए तुछ वैघन से फॉल्ट ये अनदर जा के ले ले हैच लिक्वेज मैं तो दादी यह कैसा नाम रखा है आप लोगोंने मेरा क्यों क्या हुआ आज की जमाने में इतना पुराना नाम कोई रखता है मंगला तेक तरसले तो मेरा नाम है तेरे माता पिता मुझे इतना प्यार करते है कि उन्होंने मेरा नाम तुझे दे दिया वाँ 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 क्या है अच्छा लगेगा डॉक्टर मंगला जैकुमार सुलंकी M.E.B.S ना बोलने में ठीक ना सुनने में ठीक चलो मेरी माबाब को अक्कल है थी पर आपके माबाको इस एतना कोई नाम नहीं मिलाआ गया चुलटा चुप अपने माबाब के पारे मैं ऐसी बात नहीं करते और सुन मेरी स्वरक अ मातापिता के बारे तो बिल्कुल कि इस लड़की से घर में रानक है अरे इसे तो घर से विदा करने का जी ही ने करेगा आपका सोभे को हूँ अपने पोते से ही पहरे फिरवालों घर की घर में बनी रहेगी चोड़ी गोबर के कंडी जैसी तो शकल है उसकी तू ही कर ले उसे ब्यार अरे फट करके कर लेती ले वाउ ओड़ फाइन शॉट भाईया अरे बॉल तो उस घर में चले गई अब हम क्योंसे केलेंगे बॉल को लिख आएगा भाईया ओओ मैं लोगए थी आपके यहां मैं विश्णु प्रतार जी का पोता हूं मुंबई से आया हूं कि यानि तुम इंद्र की बेटी हो जी कि अब आयम सारी बिना पूछे अंदर चलाया शायद आप लोगों को अच्छा नहीं लगा मैं जाता हूं कि अब पाथ चोड़िया ताओ जी रुद्र अपना देमाग ठंडर रखो इतनी कर्म खाने की जरूँद नहीं है राम नौमे को नदी पार के मंदर में उत्सो हो गए या जमान तुम्हें ये कह रहा था उस दिन आप से परिवार वहां जाकर पुजारे को वस्तरादी भेंट करके आप वापिस आ जाए और आने के बाद आपना सश्टी पूर्ति मना लीजी उसके बाद फिर पंच्वी का तो बहुत शुब निकलता है उस दिन आप इनके विवा की रसम पूरी करने मतलब बारादिन के बाद जी क्यों बैटाए तुम्हें कोई दिक्कत है बारादिन के बाद नहीं बाभुजी दिक्कत तो कोई नहीं बीच में ज़रूरी काम के लिए शायद शेहर जाना पड़े देना जी बाभुजी ओ मेरे पास तो सिर्फ पांसो किनोटे है मेरे पास भी चुट्टे नहीं मेरे पास है ये लीजी लाओ नहीं श्रीपाल पंडी जी को पांसो एक रुपे देना नानीमा आपकी शादी की तारिक पक्की हो चुकी है नानीमा आपकी शादी अब हो रही है मेरी मा की शादी तो कब की हो गई यह दादा जी की शष्टिपूर्ती की शादी है उनकी साथवी है ना साथवी तो बाकी की उनसट नानिया का है यह क्या हो रहा है मिस्टर आजकर जिसे देखो डॉक्टर बना फिरता है चुपकर मैं नहीं काता ऐसे महलम लगाने के लिए बहुत दर्था मेरे पाओ में तेंक्यू दादी मा दवालो ददिया उम्र की वज़े से है यह दर्थ अच्छा उम्र तो इस दूसरे पैर की भी उत आए है Aqua तूस पेचारी को क्यों सताता रहता है हां किसे पेचारी को मंगला को और किसको main कोई बेचारी बैचारी ने उ को बहुत चालू है दीपा ओके मां अगर तू कहती है तो अभी जाके रहने दे रहने दे कोई जरूरत नहीं है काम ले पड़ जाएगा अरे सुन तो अभे तुरूरूर तुरूर। होचाम कोई जरूर। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो प्रताप का बेटा गाउं आया हुआ है मैं तो सी दिन मार डालता लेकिन ताउची ने मेरा हाथ पकड़ लिया अब भले ही मुझे छुपकर रवार करना पड़े जब तक उसे नहीं मार डालता मुझे चैनली मिलेगा करो इसकी हावास में दिमाग खराब हो रहा है अच्छा हुआ अपने बता दिया अपको दिमाग शाटा है आए के बहले गाड़ी में बैठ कर पिक्चर देखने जा रहे हो गाउं में आए हो तो बेल गाडी में भी वैटना चाहिए यह राइट वैसे यह ट्रैक्टर भी गाओं की सवारी है ना राइस अच्छा बारा का शो देखने जा रहे हूं या तीन का लेकिन इस बीट से तो छे बजे वाले शो में भी नहीं पहुंचोंगे जिनको बारा का शो देखना है वो मेरे साथ आजा अब एक की सवारी और है मैं बेशर मकसर नहीं जाती लेकिन मैं जाता हूँ न क्या दीदी क्यों देरी लगा रही हो फिक्चर छूप जाएगी जल्दी आओ ना अब क्या हूँ यह गलत फैमी में मत रहना मैं ट्रैक्टर पेसले बैठी हूँ क्योंकि यह मेरे दादाजी का है ठीक है मैंने कब कहा तुम्हारी पती का है मेरा पती ट्रैक्टर नहीं चलाता तो क्या लॉली चलाता है अरी चुप ऐसा होत बोलो इस लोग ड्राविंग सीट पर मैं बैठाओ ऐसा लगेगा जैसे मेहन का कॉम और मेरे पती अगर ऐसा होता तो मैं तुम्हारी चाय में जहर डाल के तुम्हें मार देती और अगर कोई कुछ नहीं सोचेगा पकड़ लो मुझे कोई दूसरा ढूलो ओके छोड़ना चुप यह नख लिए ना है कि अधियों कि अधियों है इंजन मन कर दो बईया जंगली हाती है बिगड गए तो रोंद के रख देंगे कि अधिए कि अधिए तेजा कहां एक कॉन तेजा है तेरा पाट अधिए को अधिए यह दका क्यों दे रहे हो यह मेरा है तो फर में रात का रुक हूं उस तरह दूसरा है ना यह तो तरह रहा हो तो मेरे कंदे पाँ रहो तो मेरे गंदे पार अखो कि पत्टमीज सुनिये जी पीछे वाला लड़का मुझे टांग मार रहा है अच्छा सीधी तरह बैट ने तो तेरी टांग तोड़के हाथ में देदुगा दिल से किया तो मुझे बताना कि तुम यहां बैठ हो ना हुआ हुआ ही हिसा करती मेरी सीट पर आ जाओ जी भाया हुदäre फजो आहिए लाल टोपी जल्दी निच पैठ हाई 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 क्या नाम है आपका शकीला शकीला कितना अच्छा नाम है है इस लड़की का नाम पता है मंगला जंगला उससे मेरा नाम ने पूछा अरे टो क्या हुआ site कहां की रहने वाली हो मूंबई की मूंबई का रहने वाला हूँ यह बेचारी गाउं की है बहरिया खेडा की उसने यह नहीं पूछा तो क्या हुआ अब किसी गाउं से निकल कर शहर में रहने लगी है अंग्रेजी भी बोलने लगी है वैसे मुंबर में कहा रहती हो कमाठी पूरा रेड लाइट एरिया क्या कब होगे मुझसे मिलने कमाठी अब जो कितना भी फनी नहीं था लेकिन तुमने जवाब और यह जौऊओंगे मिलने यहां हो क्या चोकलेट नहीं मिलती मोबन करो अंभाए स्क्राओं निमें और डी मंघेती में चोक्लेट तुम्हें जो बहुट तू मंतर काली तेरा वचन ना जाए खाली अब्रकडब्र ओंशें बैम वैम शकलकपलक डख फाइव स्टार वाव थेंक यू अबे भाया यह कैस है मैजिक मैजिक चॉकले तो तुम जीब में लिए गुमते हो रिश्वत देने के लिए तो क्या यकीन नहीं होता तुम्हें डाउट है अपनी कोई चीज दो मुझे यह ब्रेस्लिट दो मुझे क्यों क्योंकि मैं इसे लड्डू बना कर दिखाऊंगा लड्डू जी हाँ ठीक है यह लो चुमंतर काली तेरा वचन ना जाए खाली अब्रदों शकला कबलक तुम सब के लिए फ्रेश फ्रेश भूंति दो तुम भी लो तुम भी खाओ तुम भी खाओ वाव भाईया यह देश में लड्डू कैसा है और खाएंगे बाईया जरा अंगुटी देना दीदी शट अप यह चला कि मैं खूब समस्ती हूं चलो मेरा ब्रेसलिट वापस करो ब्रेसलिट वो तो लड्डू बन गया और सबने खावी लिया ब्रेसलिट बिकम लड्डू लड्डू बिकम्स ब्रेसलिट इस वान इंदे सेम वाई अजी आपके लड्डू अरे मैने तु तुम्हे चार ना नहीं को का था तु तु तीन ही लाया आए मुझे तो पहले ही पता था है घर आ गया क्या हुआ है यहां सर रख के सोने का क्या मतलब मतलब ही हुआ कि जब इंसान तकवा तो खाथ के बोरे पर भी सर रख कर सो सकता है ओ गुद नाइट गुद नाइट कर दो जब इंसान तक्रियों कि दो पुद नाइट झालाएट कि जब इंसान तो तु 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 अब है यह मंगला का ब्रेसलिट है ना हाँ वो नीचे पड़ा मिला था मंगला तो कह रहे थी कि जादू दिखाने के बाने से तुमने उससे ले लिया हाँ वो ऐसी यूनो तुम मंगला को चाहने लगे हो ना अरे माम भी देखो अब है तुम्हारे दादा जी पहले हमसे अब अब अगर उनको इस बात का पता चलके है ना तो बिटा अच्छा नहीं होगा लेकिन सुना है वो अपने करीब के रिष्टेदारों में ही मंगला के लिए लड़का देख रहे हैं हम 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 से करीबी रिष्टेदार उनका और कौन हो सकता है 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 हलो हाई मिठाई अरे पहले बताना था अपी बिया पदेवर्दे नहीं है मुझे मेरा ब्रेसेट वापस चाहिए ब्रेसलिट कैसा ब्रेसलिट जो कल तुमने जादू कि बाहा श्क्रिशन मारे सामने ही तो मैंने ब्रिसलेट का लढ़ु बनाय था तुमने खाया भी था Ri SARAH हां मीठा था आप मैं तुम्हें लढ度 दे रही हूँ मुझे मैं Boss Robs इस लट्बू से ब्रेसलिट नहीं बन सकता। लट्बू गअ ब्रेसलिट ठीक है उसी तू girky इस लट्डू ँठनगे थीू ऐसा कोई लट्डू नहीं चलेगा होई जो तुमने खाया था वहीं चाहिए उसी से बनेगा ना फ्रेसेt ब्रेसलेट बेकम लद्डू लद्डू बेकमs ब्रेसलेट ऐसी नठी है गुट मॉर्निग यह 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 इफट परेस्टीक्ट इतना बल्काने की जौरत नहीं ही कुछ एहाँ सुंद्री वो फिर उदर गया है कितार उसी पिना कुंडी वारे बात्रूम में तुम भी जाओ ना हाँ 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 ए पैन तो दीदी जाओ आज फ्रीशो दिखाती हूँ तुम भी क्या याद करोगे सपनों में रोज आए आज फिकी में आना सा नमी जाओ ही ही है सुनो तुम्हारे पैन पटी है आज मैं तेल लेनी के लिए आई हूँ है पत्लून फटी है आरे पत्लून फटी है पत्लून फटी है आज चैनल में समझ में आ रहा है क्या समझ में आ रहा है बोले तो है अरे बाबा पत्लून फटी है पत्लून फटी है और बड़की है आपाट्लून फटी है पट्टीव यह तेको तेको पट्पश्चात हनुमान जी भगवान शिराम जी की अंगूठी लेकर माता सीता की समुक पहुंच कर कहते हैं मंगला जी तुमने दवाई ले ली जी के माते खाने से पहले ले ली यह खाने के बाद ले ली अरे बाबा खाने के बाद ली ले ली गुद गर्ल मंगला अरे बद्धाश मुझे नाम से पुकारता है सॉरी दादी मा लेकिन बिलकुँ दादा की आवाज लगी ना बिल्कुल मंगला जी तुमने दवा लेली जी लेली खाने से पहले या खाने के बाद हादी अजा उसने पुचारता है उसने किसने पुछा है उसने बिलकुल आशा है उसने किसने बॉह वाँ पाई तुमने अबही की जीन्स के जला दी ददू पहले उसी ने मुझे जताया था तो क्या हुआ हग बनता है उसका वह इस घर का असलब होता है जबकि तुम सिर्फ मेरी एक मुझ बोली पोती हो तुम नहीं जानते कितने बड़े बड़े खर के रिष्टेया रहे उसके लिए हां यू कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे तक दुझे को इतना प्यार दे ये सासे की जीवन वार देना कभी कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहे सुक थे तुम कहे तुम मिलन की रात हो, मिलन की पात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो, मिलन की रात हो, मिलन की पात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वासते हम ठड़े न सचके रासते ना कभी हो जुदा उम्र भई साथ में हम रहें कुछ तुम कहो, कुछ हम कहें सुक दुक सदा मिलके सहे कुछ थाइ कुछ थाइ कुछ थाइ कुछ थाइ साथ मुदा मुदा 001 झाल झाल जो अपने खाव थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम खो गई जो अपने खाव थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम खो गई कोई आखों से दिल में आ गया खुश्बूओं से मन में का गया ना कभी हो जुदा उम्र बर साथ में हम रहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहें सुक दुक सदा मिल के से हाउ स्वीट दिया स्वीट या फोटो आया है फोटोस मुझे भी दिखाओ ना शोर यूँ नहीं का परदार किसको दिखाया तुमें देखो मुझे फोटो वापस देदो अभे प्रीज ये ठीक नहीं होगा अभे अरे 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 कहा जाने तुम शापर रभे प्रीज अंदर मत जाना अभे कहा जाने तुम अरे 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 वाप ये देखो बाबुजी की फोटो कितनी अच्छी आई है और ये तुम्हारी भी बडा खाते हुए हाँ और मेरे पास तुम्हारी तस्वीर भी है आटा खाते हुए ये देखो दादी मा की फोटो कितनी सुंदर लग रही है वगर तुम तो बहुत अच्छे फोटोग्राफर निकले सच हाँ हाँ बिल्कुल सच के रहे हैं सच में अच्छी है लाइए अब मुझे दे दीजिए क्यों अब है ये फोटोग्राफ हमें देने के लिए ने निका दीपार मैंने कभी महसूस नहीं किया है परिवार होने का हिस्सा क्या होता है दादा और दादी का प्यार बुआ का प्यार भरा मजाक और दादी मा के हाथों से खेलाया हुआने वाला यह पिछला आफता एक सपने के जैसे रहा है, जिसे मैं कभी भूलाना नहीं चाहता शश्ची पूर्ती होते ही, हम सब चले जाएंगे और मुझे पता है, आप हमें फिर कभी नहीं बुलाएंगे इसलिए मैं आप सब को अपने साथ ले जाना चाहता हूं जब मैं अपनी जिन्दगी का पहला केस लड़ूँगा तो सबसे पहले मैं दादा और दादी की तस्वीर के सामने चाहूंगा और हाथ चोड़कर आशराद मांगूँगा और वो मुझे आशराद दे देंगे जब मेरी बहन की शादी तैह होगी तो मैं अब सबको काड भेजूँगा लेकिन आप में से कोई भी नहीं आएगा ना दादी मा ना दादाजी ना अंटी ना अंकल कोई भी नहीं दुख तो होगा मुझे पर मुझे पूरा विश्वास है आप सब उसे तस्वीर से ही आशरादे देंगे अरे आप सब इतनी सेरिज क्यों हो गए मैं आपको एक सूपर फोडोग्राफ दिखाता हूँ बेटी यह इंदर की चीन है इसे तक प्रश्वास है कि तुम पैनलो नहीं दादी मा दादा जी को शायल अच्छा ना लगे मगर हां किसी दिन अगर वो खुद अपनी खुशी से मुझे पैनाएंगे मैं इसे जरूर पैनूंगा मुझे पैनलो मुझे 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 यह बहुत अच्छी लग रहे है उस ड्रेस में थाइंक यू वैसे तो यह ड्रेस सुंद्री पर जादा जचेगी साइकल वाकल चलाना आता है या सिखाना पड़ेगा excuse me मैं साइकलिंग चैंपियन हूँ और मैं हमेशा फर्स्ट आती हूँ मेरे भाया भी रंडिंग रेस में फर्स्ट आते हैं हमारी दीदी तो नमबर वन है मेरे भाया भी नमबर वन है अभी पता चल जागा कि नमबर वन कौन है जो भी मंदिर वाले तालाप से कमल का फूल तोड़के लाएगा वही नमबर वन कहलाएगा मन्जूर है? मन्जूर है अरे मुझसे कोई पूछेगा मैं लड़कियों के साथ कॉमपडेशन नहीं करता क्यों घबरा गए जो बहाने बना रहे हूँ इजद का सवाल है भाईया ओकी अल दर बेस दीदी थैंक यू पुद लग वान टू ठी अरे दीदी तो निकल गई डॉंट वरी यही लॉटकर आजएगी भाईया जल्दी उठो वरना हम बैठ हार जाएंगे भाईया उठो ओके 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 शायद आने के डर से वही रह गया हलो जंगला मंगला रुक्यों गई जाओ बाइदो वे थैंक्स वो किसलिए क्योंकि दादिमाने कई तरह की सब्सीयां असली गी में बनाकर मेरा वेट बढ़ा दिया अब तुम्हारे इस चालेंज से कम से कम दो किरो वेट घड़ जाएगा तुम्हारा वेट क्या है फिफ्टी तुम्हारे सदका नहीं तुम्हारे बॉड़ी का वेट पूछा है अब परते चल्ला मेरा वेट हुआ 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 है अब परते बेचारी का हैंजल टेड़ा हो गया चोट मुझे लगी है पीस यह नहीं हैट मी साइकल तो उठानी होगी न अब हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है है थीक है तुम सामने बैठों मैं चलात हूं झाल, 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 झाल आए, मुझे तो पहले ही पता था आए, हाए, हाए, इतनी जल्दी साइकल पर बिठा लिया लगता है जल्दी ही शादी की बिठाई की लाओगी ए, तुजान अपना काम कर बखवास करती है बिना होजे अरे, रहने दो, रहने दो जो पहले बहुत जगरते हैं ना, बार में वहीं प्यार में पड़ते हैं ये मैंने ही सारी दुनिया कहती है, हाँ? जाए, जाए, जीट गई, मंगला दीदी दीदी के हाँ तो मैं फूल है, याने की दीदी जीट गई निवो मेरे भया मंगला से कभी हार ने सकते बोलो नो क्या हुआ भया मैं हार गया हाँ मैं मंगला से हार गया मंगला दीदी जीत गया है ये जूठी हार जीत समझे वावू आपकी असली हार जीत तब तक नहीं होगी जब तक दादा जी का आशिरुवात नहीं मिल जाता प्रिम का आशिर करता शुर हार जीत समय का आशिरुब तक फूंचे और जाशिए sau का आए ये जाता जाता, जाताए मिल जाता एक vis लcrowd non हुआना ड़तिवाफDU लिए येवी झार लिए झाल झाल हुआ सलाम दिल का मैंने आश्की कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आश्की कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आश्की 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 कर ली हुआ आश्की कर दोस्ते कर ली हुआ सलाम, रिल का मैंने आश्की कर ल Inte के ली Beas role ली case कर लू है अजब सी ये चाहत है ये पहली मुहबत है पूछो ने कैसा हाल है अंधिर में हुझालों में मैं खोई हूँ ख्यालों में ये तो घजब को सान है प्यार की दिये जला की मैंने रोशनी कर ली प्यार की दिये जला की मैंने रोशनी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली झाल झाल कहीं भी चली जाओं मैं तुझे ही बस पाओं मैं तएरा है तेरा हर जगा नजर में बसी है तू नजरों में छुपी है तू चेहरा है तेरा हर जगा जान जाएगी अगर तूने बेरुखी कर ली जान जाएगी अगर तूने बेरुखी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली उम्र भर के लिए तुम से दोस्ते कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती के लिए अच्छी डॉक्टरी है दॉक्टर साइब चोट उस गुट्नी पर लगी है पर मलम इस पर लगा रही हो तर लग रहा है तुकी गाना मैं लगा देता हूं बिल्कुल नहीं दुखेगा फ्रॉमिस कोई बदमाशी नहीं करूंगा शराफत से लगाऊंगा फ्रॉमिस ओके बाब कि दुख तो नहीं रहा है हां अच्छा तुमनी जीत कर भी हार की मान ली सच सच बता दू एक तम सच एक तो यूही तुम्हारा गुट्टन चिल गया था उपर से मैं सची बात बता देता तो जखम पे नमक छड़कता हो जाता ना अच्छी बात है अकर तुमारी मुसी को बूलना कर वाया कि तो मुझसे प्यार करते हो तो मेरा नाम भी मंगला नहीं नमस्कार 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 कैसे हैं आप लोग आप किते हैं क्या बात है आज सब लोग यहां आने के लिए साथ-साथ निकले हैं जी हम आपकी राय लेने आ थे विश्णु कताप जी कैसी राये जी हम सब लोग इस बार भी बान के नीचे मेला लगाने वाले थे माता के मंदिर चांगे क्या पर इंजिनिर साब की बात चुनकर हम सब जल्द होनी चाहिए लेकिन ऐसा भी क्या है कि सब का माता पर भरोसा है ना जी पेशक मेला लगवाईए मां सब को सम्हाल लेगी आए बीजी आए बाबुजी तास रुके में चार बार कि समय ताग रिंग फिके नेल पालिज जीत करें यहाई मौई वह खोच हो जाएगी जादुगर को फिशिक करके बना देगा चौकलेट देखो बीबी जी जिस चीज पर रिंग डालोंगी वह चीज तुम्हारी हो जाएगी जिस चीज पर रिंग डालोंगी यह वह मेरे हो जाएगी आहां बिलकुल जिरी हार गई बैद लॉक हर चीज पाना इतना असान नहीं होता हां यास भाईया यू के दो इस लोग वाला है यह दे दूगा तो मैं क्या खौका नहीं रिंग बदल लो ओके एक्स्क्यूस्मी मिस्टर हो इस रिंग की बात कर रहा है क्या भाईया रूत्रा बाबु आपने वकील को लेका लाए रूत्रा बाबु यह सरा सर जात्ती है विरेंदर परताप जी यह जास्ती वैस्ती सम्झे सरकारी नौकर तंकाल और चुब बैठो मैं के मामलें सरकार को चिठी लेकर रोशारी दिखाने के जोरत दिया लेकिन र कानून वाट दीकर चुब आप सेले खाले रेकिंगे लिए कहले बलिजबा परताब रित लिए के हम जया कर शैसें कि. Sahagis मैं मा जीक्रने के लिए नहीं मा जोरता वकानून आप कानून कैसे जानते हैं? मैं एलल बी ग्राजूल था हुआ मैं एलल बी ग्राजूल था हुआ अरे तुम चुपके होगा है वाकील बात तो उसकी ठीक है वैसे प्रान हानी का धर बताकर हमारा स्टेवडर कैंसल करवा सकता है बलके हम लोगों को जैल भी बिजवा सकता है वैसे लड़का कानून जानता है कौन हो बाबू? नाम क्या है तुम्हारा? अभेंदर विश्नु प्रताप सींग यानि कि आप विश्नु जी के पोते हो? जी अरे शेर ही के घर में शेर पैदा होते हैं दादा का नाम पोता ही रोशन करेगा अरे बोलो अभेंदर विश्नु प्रताप सींगी जिन्दा हाँ अभेंदर वाबू जिन्दा वाबू अभेंदर वाबू किसी दिन अगर दादाजी खुद अपनी खुशी से मुझे पेनाएंगे मैं इसे जरूर पेनाओंगा बेटे मैं आज ही अपने हाथों से ये चेन तुम्हे पेनाओंगा अबै बाबू, आज दादाजी बहुत खुश में है ये मोका छोड़ना नहीं, मंगला का हाथ मांगलो उनसे वरना बुड़ा बुटी की शाली रचाना आया था ना फिर गाउं के मामले में क्यों दखल दे रहा ये मामला अब कोर्ट में है, वहीं इसका फैसला होगा अबे ओई, इस गाउं का कोर्ट भी मैं हूँ, कानून भी मैं हूँ दो जुमले अंग्रेजी में क्या बोल लिया, अपने आपको गाउं का लीडर समझ बैठा है क्या तू बान में छेद रुक आएगा अगर छेद नहीं किया तो बान फट जाएगा, जाने कितने लोग पानी में बैकर मर जाएंगे और छेद किया तो लोग पानी में नहीं, खून में बैकर मरेंगे, याद रखना ऐसे कितने लोगों को मार दोगे तुम्हा सबसे पहले तो मैं तेरे खांदान को तबाह करूँगा उसके बाद तेरे आखों के सामने तेरे दादा को काट कर मंदिर में बली चाहूँगा नाहूँगा मैं झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. घाल, झाल, झाल, क्यों आए हो यहा, किसलिए आए हो, एक बारे बाप नहीं आँ आग लगाई थी, जिसमें हमारे दोना सुक क करी परिवार चुलस रहे है, और आज तुम्या आए हो उसी आग में घीर डालने के लिए. जिस परिवार का प्यार वापस हासिल करने के मैं कोशिच कर रहा हूँ उसे पर तुम पाली फेर रहे हो अरे तुम्हारे बापने तो हम लोगों सिर्फ दो टुकडे पे भाटा लेकिन लगता है तुम तो पूरे गाम के दो टुकडे करोगी जाओ तुम जल जाओ यहांसे यहां तुम्हारी कोई दुरूरत नहीं है इस गाव से चले जाओ कि अज़े पता था मुझे तुम यहीं पर मिलोगी बहुत दुखे हो ना दादा जी नो तुम पर हाथ उठा दिया तुम्हारा यह गुस्सा बिलकुल वाजिब है लेकिन दादा जी का थपड मारना भी तो वाजिब था तुम जानते हो यह रुद्र प्रताप कौन है नहीं तो फिर यह भी नहीं जानते होंगे कि अपने सामने वाले कोठी में कौन लोग रहते हैं वो तुम्हारे दादा जी के सगी छूटी बेहन का घर अब है क्योंकि दादा जी अपनी इकलोती बेहन को हमेशा अपनी आखों के आगे देखना चाहते थे इसलिए उन्होंने अपने दोस्त वीरेंद प्रताप से अपनी बेहन का ब्या कर दिया इसके बाद ये दोनों परिवार बस नाम के लिए दूर रहे गे थे वरना दादा जी हर शुबकार्य बेहन के हाथों करवाते जो जेवर, कपड़ा अपने पत्नी के लिए लाते ठीक वैसा ये अपनी बेहन के लिए भी खरिदते उधर विरेंद प्रताब और उनके छोटे भाई नरेंदर प्रताब तुम्हारे दादाजी की बड़ी इज़त करते थे सब लोग यही चाहते थे कि ये रिष्टा पीड़ी दर पीड़ी ऐसे ही चलता रहे जब यहां विरेंदर प्रताप के भाई नरेंदर प्रताप की बेटे अम्रुता बढ़ी हुई तो उनका ब्या तुम्हारे पिता इंदर प्रताप से करना चाहा वैसे भी उस बेचारी को बच्छपन से यही समझाया गया था कि इंदर प्रताप ही उसका होने वाला पुती है तो अब हम चाहते हैं कि दोनों बेटियों का ब्या एक साथ एक ही मंडब में कर दिया जाए क्यों तुम्हारी क्या रहा है जी मेरा तो ये फाइनल एर है तो और इस साल तुम्हें शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता बात तो इंदर की सही है इसकी इतने सालों की मेहनत हम अपने स्वार्थ के लिए जायर नहीं कर सकते ठीक है इस साल नहीं तो अगले साल हो जाएगी शादी भाई साप फिलाल हम इंदर प्रताप और अमरता की सगाई करके शांती की शादी कर देते हैं फिर अगले साल इनी तुम्हारे पिता ने गलती की, उसने एक साल की महलत तो मांग ली, पर असल बात नहीं बताई कि वो बंबे में तुम्हारी मां से प्यार करता था, लेकिन वक्त किसी के लिए ठैरता नहीं, देखते देखते साल गुजर गया, और जैसे ही तय था, शादी का दिन भी आप उच दिदी, ये काला टीका लगा लो आई हाई, कतल कर रहे हो साली जी आइस तो, सच्ची बस भी की जी, पता है सब्लों मुझे क्या कह रहे है, क्या? शाथी कोई एक साल भी नहीं हुए, पर अतना बड़ा पेट है अरे दमाद जी, आपको बुला रहे है, दूले की यहाँ जोडा लेकर जाना है साहब, साहब, इंदर बाबु एटेची लेकर स्टेशन गये है, लगता है वो शेहर जा रहे है क्या? साहब, इंदर बाबु आपके नाम यह चिठी दे कर गये है बाबु जी, मैं अमरिता से शारी नहीं कर सकता, क्यूंकि मैं मुंबई में एक लड़की से प्यार करता हूँ और उसी से शादी करने जा रहा हूँ, हो सके तो मुझे माफ कर देना कर सकता हूँ आर इंदर! बाइ, एदे! यह भजबधा एदे! यह भजबधा! वजबधा! आर इंदर! आर इंदर! अगर तुम्हारी बेटी का शहर में नेनमटक का चल रहा था तो तुमने अंधेरे में क्यों रखा हमें विरेंद्र पताप मुझे इस बात का कुछ पता नहीं था अगर पता होता तो मैं अगर तो चौड़ा नहीं रुद्रा नहीं चौड़ा यह लग जाएगी चौड़ा इसी अरकत करता है आप बड़े होकर रोक नी सकते हैं सकता हैं कर दो फलसु का नचे हो जानय हâte एक साही हुआ जब आप है जडो की जिए ये सब sev जिए कर दो जब ऐस detect you नच जब लडाउ ड्रुट कि अदिन अधिन पर एंद अधिन अधिन बड़ा अनर्थ हो गया उस दिन तुम्हारे पिता की एक भूल की वजह से विरेंद प्रताप का सारा परिवार तहस वहस हो गया सच पूछो तो दादा जिका दर्द कोई नहीं समझ सकता आमने सामने रहने के बावजूद वो अपने बेहन का हाल तक नहीं पूछ सकते हाल तो क्या नदर उठा के उसके घर की तरफ देख नहीं सकते जिसे वो अपना घर समझते थे इसलिए बेचारे हमन करते हैं ग्रवों की शांती करने के लिए पूजा पाठ करवाते हैं जितनी भार वो पूजा में बैठते हैं बगवान से यहीं मांगते हैं कि किसी भी तरह से दोनों परिवार एक हो जाए और उनको उम्मीद भी थी कि वीरेंदर प्रताप एक ना एक दिन दोस्ती का हाथ जरूर आके बढ़ाएंगे लेकिन आज जब तुमने रुर्दर प्रताप को मारा तो दादाजी से बरदाश्ट नहीं हुआ है उनका हाथ तुम पर उठ गया माप अभे कल सुबह होते हैं अपने शेहर लोड़ जाएंगे आज जो सारी गाहों के सामने तुम्हारा अपमान हुआ है उसे मैं बिल्कुल बरदाश्ट नहीं कर सकती लेकिन माप नहीं अभे इससे पहले जब तुमने वापस जाने के लिए कहा था तो मैंने तुम्हीं र हैं उस दिन मुझे रोकने के लिए आपने कहा था बड़ों की नाराज़गी सर्फ सतय पर होती है कि भीतर गहराई में डेर सारा प्यार होता है कि अब बिल्कुल सही थी माँ कल हम वापस नहीं जाएंगे अवे हैं जी बड़ी भूल की मैंने जो तुम लोग को यहां बुला लिया आज मेरी वज़े से तुम्हारा यह अपमान हो आ है बेटे क्या आप भी दादीवां दादाजी के हाथ से मार खाकर अपमान होता है किसी पोते का सोचो अगर बच्पन से में आता रहता तो दादाजी से मुझे प्यार भी खूब मिलता और मार भी खूब मिलती जब वो खुश होते तो मेरे लिए घोड़ा बनते और जब नाराज तो मुझे मुर्गा बनाते जो हुआ कोई बड़ी बात नहीं है बलकि डर तो मुझे यह है कि मुझे मार कर दादाजी के हाथ में दर्द हो आऊगा अब यह क्या दादी मा दादी मा उन्होंने मुझे डांट क्या दिया चले जाओ निकल जाओ तो क्या मैं चला जाओंगा नहीं सच तो यह है कि आज मैं बहुत खुश हूँ अज पहली बार दादाजी ने मुझे चुआ तो सही वो भी सब के सामने सारे गाओं की बीच उन्हें ने चथा दिया कि मैं उनका पूता हूँ और यह मत भूलिए इंसान उसी को मारता है जिसे वो चाहता है मेरा पीटा मेरा पीटा कमान दादी माव अब रोमत दादी माव सुनिये नहाने का पानी रखतिया है बाल्टी में बाल्टी में क्यों दूब मरने के लिए चुलू बार पाने ही काफी था यू बेकार में गुस्सा होते हैं आप बेकार में समझाओ अपने पतिज्य को कुछ अकल से भी काम लिया करें गलती इसकी थी लेकिन तुम्हारे बाई ने अपने पोते के मूँपर ठपड मालकर सारे गाउं के सामने मेरा सर नीचा कर दिया वेगा में गुस्सा वरूंट इस दूद में कुछ अकल की घुट्टी भी मिला दिया करो कुछ बुद्धी तो चले उसकी कह देना उससे ऐसी वाईया धरकते ना किया गरे समझादेना उससे शाड़े आठ सो शाड़े नो सो अब लो जी ताजी ने सिखा पड़ा कि भीजा ना कि जा उपदेश दो उसे जी आपके लिए दूद लाई हो सब भूल करें बैकिन मैंने भूला मैंने भूला आपके लप्टों को जिन ने मेरी दीडिकी जान ले ली अपने बात के मौत को मैं कुछ नहीं भूला बनता महें उसे जिन्दा नहीं शोड़ूँगा नहीं है बबाब। आइसा नहीं हो सकता यह नामम किन है। तो क्या मैं हाथ पे हाथ रख कर बैठा रहूं। यह सोच करकी समय के साथ साथ सभकुष ठीक हो जाएगा। नहीं गोगंडा था.. नहीं.. कि मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा मैं दोनों परिवारों को फिर से मिलाकर यहां से जाऊंगा और वो समय अब आ गया है राम करें ऐसा ही हो जाए हाँ अराम करें वैसे तो मैं दो दिन के लिए नदी पार राम नोमी के लिए जा रहा हूँ इस बीच बांध में जराबी दरार दिखाई दे तो फॉरण आफिस में ख़बर करना समझे जी बिल्कुल आप कोई फिकर ना करें आप आराम से जाकर आए जलो हरबजान आठी से पहले उस पार पहुंचना है माफ कीजिये मालिक इंजन में पानी चला गया है आप उसनाओ से चले जाएए एन वक्त पे तरी बोट खराब होती हमेशा ओफो इसना से जाएं या उसना से मतलब तो मंदिल पहुंचने से ना चलो उसना से चलते हैं समाल के सुनन दर हाथ लो हाथ लो हाथ हाथ यह बगवान साहाब यह सामार यहां रद्दू यह वापस चलना है वापस क्यों यह बोट किसी के बाप के थोड़ी है चल बैठ हाँ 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 मुमी मुझे भूख लागे कुछ खाने को दो ना हाँ बीचा अभी देती हो हाँ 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 जहाद मोरत तेवा इतनी अकल नहीं है शिल के कहा भेगला चाहिए हाँ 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 चतुरवेदी यह क्या देख रहा हूं विरेंद प्रताप सिंग और विष्णु प्रताप सिंग दोने एक साथ है यानि रामवरान चतुरवेदी की बाविश्वान जूटीने के लिए दोनों का मेल हो गया है रही तो आपको नहीं पता अरे नहीं पता जी नमस्कार विष्ण से साले तेज साल पहले कि आप लोगों के परिवार का मेल अवाश्योगा लेकिन यह यह मुक्षऑ लिए नहीं जुद्धा यह विद्वा आयम सो भरी कहिए सुनन्द भावी जी भावी जी से मिलकर प्रसन कहुंए अभरी कि भावी टिव जोड़ते हैं इतने बड़े हो गए लेकिन अकल नहीं आई तुम्हें जूट बताने के लिए मैं ही मिला था उस रुद्र ने मुझे इतनी जोर का थपड़ मारा कि हफ्ते भर तक मेरे दिमाग में घंटियां टंटानाती रहेंगी अरे इन तोनों खांदान का कभी मेल होई नहीं सकता इस जन्म में तो क्या क्लिए साथ जन्मों भी नहीं हो पाएगा यह पंडित रामवलन चतुरवेद यह एक ही गाल पर दो-दो कमभखत इस गाल पर नहीं मार सकता था अब कर दोनों परिवार एक हो जाए दादा जी मुझे अपना पोता मान लें और मैं उनसे मंगला का हाथ मांग लो कि यूं तो वर्वधू ही सबका आशिर्वाद लिया करते हैं परन्तु शस्टि पूर्ति कर रहे जोड़े के चरण स्पर्श करके उनका आशिर्वाद प्राप्त करना बड़े सौभागी की बात मानी जाती है इसलिए उनका आशिर्वाद लीजिए जीती रहा बड़े जीती रहा जीती रहा बच्चों फूरों ग्यावाँ में जाना भलक हो जाओगे फिर ढूना बहुत मुश्किल हो जाएगा यह बता चिंटू आज क्या खाएगा चॉक्रिप या आइस्क्रीम आइस्क्रीम ओके चिंटू आंख बंद करके पांच तो किनो और आइस्क्रीम हाथ में आ जाएगा हाँ बया जल्दी आना ओके हाँ फान से पहले आपनी होंगा अकी हाँ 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 एक दो तीन चार पाच हाँ हाँ कहां चले गए बया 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 ह Sophia तो साथ के ना 14 लोग खो गया है अरे सर 14 नहीं बच्चा खो गया है क्लेश बच्चा खो गया है तो सामने से इस बच्चे की रिष्टेदार है पता कैसे नहीं होगा मैं इसका भाई हूँ अरे वह इसकी फैमिली है तुम वह उल्ला दूसका भाई है ओजय हनुमान ओए और मैं तो बच्चा देख रहा हूँ सपना तो आप देख रहें अब बात बोलने लगा तू यह अपने हाथ में रखोट अधारिये जी ओफैमिली जी ओजय हनुमान जी और यह बच्चा बच्चानता है नहीं यह तो गौरी का बेटा है मेरे भाई का नाथी हमने कहां ना इस बच्चे को नहीं जानते फुली संकर फुली संकर यह मारे नाना जी के सामने वाले गर में रहते हैं बाइज आप गल्द बाद फैमली एक्षन के बीच में आना जो है बच्चे का रायता मत बनाओ प्लीच इस बच्चे को इसकी माज मिला दो प्लीच आजा आजा बेटे भी नाना जी नानी मा का दुख जाएगा आप मुझे गोधी में ले लोना लोना ना जी मुझे आपकी गोध में आना है अब कर दो यह लाता तुमने देखा पता है नहीं तो फिर कहां चला गया पता है चीन्टू इतनी भीड़ में उसे कान ढूंडेंगे अरे दादी मां जरा वहां देखो नाना जी अप अपनी दाड़ी क्यों ने काटते बहुत बड़ी हो गई है जिल्टो बीटा तुमको बना किया था ना यह तो अच्छा हुआ यह उन्लों को मिल गया परनाच क्या हो इधिर रहों कहाट चले गए थी तो अबे बैया ने कहा की आइस्क्रीम चाहिए तो लेकर तो बोल देता मुझे मैं बना देता जा दूसे चिन्टो मुरी पोई चिन्टो कि में उदर बगवान से क्या मांगा तुमने बता दूंगा तो फिर मनत पूरी नहीं होगी होगी क्यों नहीं वैसे एक तरीका मुझे भी पता है क्या अगर तुम नदी में डुक्की लगाओ और पूरे तीन मिनेत तक पाहन निकलो तो तुमारी मांग यूप पूरी हो जाएगी साच फीख है करे जा रहे हो डुक्की लगाने अवे वह तो वजाग करी थी सुनो तीन मिनट में पाल स्रीट इतना गिर जैगा कि हाथ फिरो सकता है तुम अपनी घरी देखे अभी सुनो मांग दो मिट में भी पूरी हो सकती है तीन मिनिट्ट अपनी घड़ी देखो संभाना, पाणी गे रहा है अभे अभे, अभे, अभे अभे, अभे, अभे प्राइब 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 मंगला क्या हो क्यों रोरी हो चो यह निकाल करक्ति तुमने मेरी उतर्ष अगर तो पलो नहीं दे तो क्योंकि अपने भाग का सुक्तुक तो हर किसी को सेना पड़ता है अब कभी नहीं बात करूंगी तुमसे कभी नहीं जब से देखा तुमको हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं जब से चाहा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं सोचते हैं कुछ हम कहते हैं कुछ चाहते हैं कुछ हम मांगते हैं कुछ आज कल रात दिन जागे जागे सोई सोई रहते हैं हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं अपनी गदी का पता भूल जाते हैं तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते हैं अपनी गदी का पता भूल जाते हैं तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते हैं ना मरना अच्छा लगता है, ना जीना अच्छा लगता है, ना खाना अच्छा लगता है, ना बीना अच्छा लगता है प्यार के प्यारे प्यारे प्यार के प्यारे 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 सपने संजोते हैं अक्सा अकेले में बैठ के रोते हैं कभी तरह कोई तरपाती है कभी अरक किसी की आती है कभी दिल बेता धड़कता है आज कल रात दिन जागे जागे सोए सोए रहते हैं जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं खोई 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 रहते हैं अरे माफ कर दो ना यार बात मत करो मची कहा ना अनार कली अनार कली अनार कली कहां छुपी हो क्या दूट रहा है पहरा चाओ ना क्यों परिशान कर रही हो क्या हुआ हुआ है क्या हुआ है अनार कली और वह फैक वह सोद्य VS कुशे tubra जा रहे हो बहुत छोटी है क्या इतनी बड़ी है इतनी अरे कोई बच्ची को इतना बताता है कोई इतना बताता है तुम पहले आद्मियों जो बच्ची को यू बता रहे हो ओके इंसान की बच्ची है क्या जो यू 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 बताओं इंसान की नहीं है फिर किसकी है साप मेरी रानी मेरी सोनी मेरी मिल गया साप मिल गया साप मिल गया साप मिल गया कि दागदेवता यह आप ही किर्पा है कि उनका हाथ इनके कंधे पर आ गया और इनका बच्छा उनकी गोद में आ गया जैह हो दागदेवता आए इसे पकड़ ले आप उसे चोड़िये ना कि अगया जालेजाने चैनले क्या हुआ है क्या हुआ आपके खेतों बंदूग लेगा रहा हो और तुम आपके बालों को पलाए जीजी दोलताशी बजवाओ, बंप अठाके चलवाओ, चाओ सूपके चाहो सूपके चाहो सूपके चाहो सूपके चाहो आज़ो बगवो, बगवो कताबो की आवाज करो फटके यो हुआ! इसान बखके पिसे बारनायों इसान अवाइ! क्यों कि इसान नहीं चेति जड़ा! कि अजरी जसान हुआ! Pakistan Bunu कुष्टी जली! जाल, झाल, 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 तक नुफटार नाहता हु, झाल, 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 झाल. पेजी गॉट sेूछिए गढ़ गारांग वो. जब जुब 추가 सबसे को हुए खं़けれो. यसी खं़ एारांग अवाक्षोर को हुए तो भो. आप बाइट कर दो, जर भाइट कर दो! काणी स्टार्ट करो फिटय को! लुटार्ट को! थैव, वे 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 हुआ! भी मेरोच, वे टुटार्ट की फिए वे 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 पातो बोड़ी सुस्टाइ दोड़ी अपना पेर दोड़ी दोड़ी समय नही जल्दी करो दोड़ी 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 कर बसो कि... कर दो Sब्षवal कर दो कर दो कर दो बबेंडेंड़ इ Gladby अचरिये दोजबड़ तोक्टर वंगला सोलंखी MVBS काविवा चिरंजीव आपे विष्णु प्रतापसी LLP that's better के शुद फेलू के अगला कैसी है? एझ अँल, यूठी लूटः कौन है अब बंडर भाई आ का बेट आ इंदर घ्रका बेटा अंबिद करता हूं कि इसका बाप जेसा नहीं अबे तुमा क्या करते हो बीते? एक मिनिट भाए डादी माँ, एक मिनिट यू सारी ब्यूर्फुल दादी मा क्या आपकी सारी आप बहुत अच्छी है तभी तुलमारी में रखी है ना उससे क्या फाइदा दादी मा चलो इन में से एक पहन लो और फिर आपर में काड देने जाएंगे काड वो तो सारे के सारे भेज़ दिये अपने ननन्द को काड दिया आपने वो उनकी हां तो खुछ जाके देना पड़ेगा नहीं बिटे वो तो शायद दर्वाजे से ही लोटा देंगे अची ऐसे कैसे लोटा देंगे आखे रभेंद्र विश्नु पताब सिंग नाम है मेरा हम यह अच्छी है यह पेंट लो कम हों दादी मा यहां तक आकर बिना काड दिये हम वापस नहीं जाएंगे कौन हो दर हां कोई भी तो नहीं मुझे तो अस बंबाई वाली का आवाज सुनाई दे रही है आपको तो हर वक्त उसी के आवाज सुनाई देती है हाँ भापी दादी मा ठीका करो और काड देता हूं मुझे उसकी आवाज सुनाई दे रही है सर पर जल्दी पानी डालो जल्दी डालो पानी डाल रहा अरे बेवक कु वे या डाल दे सर पर पानी डेल गातियों जल्दी हुंग आञ अदे जल्रही है पानी डालो शर पर parf 1 बेवक को पेंगी फटश्च महाआ है संसरे भी लिएनता्य थे मारी लेक्ट आ ठीख कर आदी हूं ये बच्ची तुम्हारे भया के साथ मेरा ब्या दुबारा रचा रहे हैं बीती बातों को भूल कर आने की कृपा करें नमस्ते दादी मा और दादा जी के जीवन का ये बड़ा ही शुब दिन है सारा गाउं घर में चमा होगा पर घर की एक लौती बेटी और दामा जी नहीं होंगे तो अधूरा सा लगेगा प्लीज जरूर आईगा साब्जी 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 बाहां पर दरार पड़ गई है सारा गाउं उसी तरह भाग रहा है जर्दी करो जर्दी करो जर्दी अगर पाने के स्वाव को रुकना है तो हम सब मिलकर उत्तर की तरब छेत कर देते हैं मेरे खेत बरबाद होते हो तो हो हमारा गाउं सुलावत रहना चाहिए करो कराई कि तरब जर्दी आहिए करी टर्दी onun 살ा है कहां जा रही हो जी वो साथवल कोई घर में शादी है सब लोग वहीं गया है इसलिए तुम भी जा रही हो मैं भी जा रही हूं अगर आप जासते तो तुम लोगा तो खून सफेद हो गया है रह जासते तुम हुआ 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 हो खुम अगर खून अर खुम झाल झाल एक दूजे को इतना प्यार दे ये सांसे ये जीवन वार दे ना कभी हो जुदान ना कभी हो जुदान उम्र भर सात में हम रहे चुडिरे चुडिरे पहनो पिया की चुडिरे दिल से दिल जो मिले दिल की बात हो गई बेकरारी बढ़ी मुलापात हो गई कही पायल बजी खन की चुडिया कही पायल बजी खन की चुडिया कहाया चुडि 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 पहनों की पिया की चुडि चुडि सेहरा सज्चागी मैं हिन्दी रच्चागी ले जाएगा मुझी अपना बना भी आए दो कभी लो कभी ने रापिया चुडी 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 चुली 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 जोड़े से नहीं जोड़ा जाए दिल से दिल का नाता जोड़े जोड़ा जाए दिल से दिल का नाता चैया उसैया सामली मेरी औहीं आपड़ू में तेरे पईआ सारी वार सात्यर होंगे बंगे देरी चैया चुली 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 कर दो कर दो मिलके कभी ना बिछडे धरती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो साथों की दोरी ए मिलके कभी ना बिछडे धरती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो साथों की दोरी तेना ये लेना, तेरी मीरी नेना, सोरी न जागी, सारी सारी रेना, जब जब दिखू तुझको आई जिया को चेना चुरी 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 यहीं वक्त है इस वक्त दादाजी बहुत खुश है जाओ जिके उनसे मंगला का मांग लो जाओ जाओ जैसी खुशी इस घर में फैल गई है मालिक यदि वैसा ही कोई शुबकारिय उस घर में भी हो जाता तो आनंद आ जाता अब इस घर उस घर मत कर गंजो अब दोनों गर एक ही हो गए है अरे कहा मालिक अभी तक रुद्र वाबो का गुस्सा शांत कहा हुआ है फिर भी दोनों घरों के बीच अगर रोटी बेटी का व्यवहार भी हो जाता तो आनंद बे और आनंद आ जाता क्या मतलब अब देखिये ना पहले इस घर की बेटी उस घर में भी आई गई याने अपनी माल किन मगर बदकिसमेदी से उस घर की बेटी इस घर में ना आपाई इसलिए अब बारी है के इस घर की बेटी उस घर में ब्याई जाए याने अपनी शांती बिटिया का बेटा अमरीका से वापस आ रहा है अचल और जैकुमार बाबु की बेटी जिसे आप अपनी पोती मानते हैं याने मंगला अगर इन दोनों का ब्याहा कर दिया जाए तो दोनों घर फिर से एक हो जाएंगे वैसे बात तो ये ठीक है रहा है विश्णू एक शादी में हम बिछड गए थे दूसरे में फिर से मिल जाएंगे क्या कहते हो मेरे लिए तो इससे बढ़कर खुशी की बात और क्या हो सकती है लेकिन इसमें मर्जी मेरी नहीं जैकुमार की पूछनी चाहिए कैसे बात करने वाओ जी आप मुसे ज़ादा हक तो मंगला पे आपका है अब बिलकुल देर मत करो भै इससे पहले की बात काबू से बाहर हो जाए जल्दी जाके अपने बात कर लो जाओ जाओ बाबुजी एक जी जग के साथ एक डर के साथ बरसों बाद मैंने इस घर में कदम रखा आज ये रिष्टा जोड़कर अब सभी लोगों ने मुझ विद्वा का आंचल रंग दिया तो विरेंद्रा अच्छा सा मूरत देखकर सगाई कर देते हैं नई विश्णू सगाई हमें रास नहीं आती हम तो सीधा शादी का अब मूरत निकालेंगे ठीक है वाली, वाली जगाईया आफिएकपर अब मुझे देखकर अभी, से यारिश्टू जोगाया हाँ, सरगे भाली अभी, से यारिश्था आदी हम इहाँ गोविन्द, यह लेलो? जी. लिज्जे, आव बीटे. इड़े अबाए? जी, दादाजी. इधे रहा? इधे रहा? बेड़े, इन दोनों घरों की खोशिया तुमने वापस लटा दी है. मेरा पोता होने के नाते तुमने मेरे लिए बहुत, बहुत कुछ किया है. लेकिन तुम्हारा दादा होने के नाते मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया. और इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस शादी के बाद तुमारी शादी की बारत भी इसी घर से निकले अगर शादी के लिए कोई लड़की ढूंड ली हो तो बिटे मुझे बताओ मैं वादा करता हूँ कि तुमारी पसंद की लड़की से ही तुमारी शादी करवाओंगा ठीक है? ठीक है जी एक और बात तुम चाहते थे ने ये चेन में अपने हाथ से तुम्हें पहनाओ जी हां आपटे कि आज के बात कभी भी कि मेरे बेटे के कभी मुझे मैसुस नहीं होने थे नहीं जी ते रूंट कभी नहीं है अब खुश्रों में है खुश्रों कि वीरें प्रदाब यू खोच चल गया है मुझसे मिलने है अरिये सूरज कहां से निकला है लेकिन किस लिए अचल अचल सा मूरत तिकलवाना है शादी के लिए शादी के लिए आरे मालिक अपने नाती की शादी के लिए आ बालका और वो तो गया था अम्रीक अपढ़ने लोत आया नद को नहीं वह मंगला अपने जय कुमार बाबुकी बेटी वह तो विश्णु परताप की पोती है चतुरवधी जी पोती नहीं, पोती जैसी है अरे जोबी हो, शादी तो विश्णू प्रताब जी के हाँ ही होगी ना हाँ तो लगता है बड़े जोरों की लगी है, बिना डबाल ये ही भाग गया उस दिन पहले रुद्रबावू ने पीटा, फिर बंबई वाले ने पीटा आज ये किसी और से पिटवानी की चाल चला है गज्जू लेकिन मैं ये नहीं होने दूँगा क्यों नहीं होने देंगे चतुरवेदी जी, आज तो विश्णू जी के घर में बाद पक्की हुई है अच्छा, हाँ तो बाद ही पक्की हो गई, बिलकुल पक्की हाँ, बेवकूर, समझाए कि तू नहीं है मैं चतुरवेदी हुई चतुरवेदी चारवेद पड़े हैं मैंने मुझे बनाने चला है तु वो क्या है आ Assim ये क्या है अगर तु कह दोनो एक हो सकते हैं तो मैं मान जाओ कि दोनो एक हो सकते हैं लेकिन विष्णु परताब और भीरंच अभी एग नहीं हो सकते हैं कि नामुम्हें है अगर और दोने ये खो जाएं लेकिन शादी के मंटमें फिर आलग हो जाएंगे ये तुम्हारा शुब दिन कवाएगा चतुरवेदी तुम्हारा शुब दूसरों की किसमत का हाल पढ़ने से पहले अपनी किसमत का हाल पढ़ लेता रिया चतुरवेदी यह मिठाईया उनकी गदे देना ठीके जी हाँ अरे अचल कान है यह अचल कोन है जिससे तुम्हारी शाधी तैह हुई है शाधी लेकिन मेरे शाधी तैह की किसने नाना जी ने और तुम्हारी मामी नाजी ने लड़की की इमां शांती बॉआ ने नाना ने और सबने तुम्हारी मेरे शांती बॉआ जी का पीट अचल जो फॉरे में पढ़ रहा है उसके साथ मेरी शाधी होगी इसमें फानी क्या है और नहीं तो क्या पतानी वह कौन है कैसा है वैसे भी शाधी करने के लिए एक दूसरे से मिलना एक दूसरी को समझना या फिर हम दोनों की तरह एक दूसरे से प्यार करना बहुत ज़रूरी है ना क्यों क्यों हसके हो रहे हो तुम यह सुनकर कि हम एक दूसरे से प्यार करते हैं जब से आयो किसी ने किसी तरह लारी हो अब बस करो हमारी जिन्दकी का सवाल है चलो चड़कज सब से कहते हैं कि हम आई धुसरे से प्यार करते हैं और उनकी तरह तुम्हारे साथ भी मज़ाग किया था मैंने मंगला जिसको तुम प्यार के रही हो गलत समझ रही हो तुम मैं? मैं गलत समझ रही हूँ? जब भी हम दुनों की नोख्चों के बीच तुमने मुझे हराया मुझे ऐसे लगता था कि तुम से हार की भी मेरी जीत है हस्ते के इलती मुझे डुलाने के लिए जब तुमने मेरी तस्वीरे कीची मैंने समझा कि मैं तो तुमारे दिल में बस कई हूँ और जब तुमने सब से खाओ कि तुम साइक लिए सहार गए और मैं जीत की कि मैंने तुम्हारे दिल में जगा कर लिए लेकिन अब पता चला कि साइकल रेस नहीं तुम्हारा प्यार जीतने में हार गई बस एक बार एक बार मेरी आखों में देखकर को हम इतनी दिन साथ साथ रहे क्या किसे भीपल तुम्हें यहीं नहीं लगा कि तुम्हें मुद्से प्यार करते हूँ नहीं यह क्या मच दूरी है यह कैसी दूरी है कैसा यह मेरा प्यार है सुजा यह कैसी है यह कैसा नसीवा है इस जीत में तो हार है रोना जो चाहूं भी तो मैं रोन पाऊं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताऊं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताऊं रुलाया ते तेरे दिल को तुझ से पे रखी कर ली तुझ से को तुझ से पे रॖी कर ली पेवसी ही थी मेरी तुझ से तुशमनी कर ली वेल पसी कम मेरे, तोचज से दुशने कै, हुई, हुई, हुई हुई कि तुम तीनों यहीं पर काम करोगे तो वहां को देखेगा जाओ जल्दी जाओ जी जाता हुआ कि अब यह अब तो शादी की तैयारियां भी कितनी शाहनदार तरीके से हो रही है हाँ होनी भी चाहिए आकर विश्टु प्रताप सेंग के परिवार में शादी हो रही है कहीं कोई कमी नजर नहीं आनी चाहिए मेरी तरफ देखो और कहो यह मंगला की शादी हो रही है बिटे अरे क्या मा तुम तो ऐसे बता रही हो जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं बिटा मैं तेरी मा हूं क्या तेरे दुख का अंदाजन नहीं है मजे तेरे होटों पे हसी तो है पर तेरी आँखों में जो दर्द है न वो मुझे साफ नजर आ रहा है अब इन सब बातों का क्या मतलब क्या तुम अंगला से प्यार नहीं करता है हाँ मा मैं मंगला से बहुत प्यार करता हूँ हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते है ये दस दिनों का साथ ऐसा लगता है कि मैं उसे बर्सों से जानता हूँ जैसा मेरा कोई रिष्टा हो उसके साथ अभे तूसे इतना चाहता है क्या उसके बगार तुझी पाएगा बिटा हाँ इधर हां मा देख इतने सालों बाद इस घर में खुशिया नौट आई है दादा जी फिर से अपनी बहन को मिल सकते हैं और शांती बुआ का देख मां पूरे पच्छी साल बाद उनके चहरे पर हसी दिखाई दी है अब अगर मैं कुछ कहूं तो ये दो परिवार आपस में फिर लड़कर एक दूसरे को मार डालेंगे और मैं अपनी एक खुशी के लिए सब की खुशिया नहीं चीन सकता मा और अगर मंगला ने तुमसे ये पुछा कि इन सब की खुशियों के लिए तुम मेरे प्यार को क्यों ठुकराना चाहते हो तो तुम क्या जवाब दोगी मैं मंगला से कह चुका हूँ कि मैंने उसे कभी प्यार नहीं किया अकर उस दिन मैंने या तुम्हारे पिता जी ने भी परिवार के बारे में सोचा होता तो शायद आज तुम्हारी आखों में मुझे आसू ना देखने पड़ते नहीं मा प्लीज एक दू दिन की तो बात है उसके बाद हम मुंबई लोट जाएंगे धेर सारी यादे लिए और उन्हीं यादों के सारे में जी लूँगा मा अभे अकर तुम्हेरा बीटा ना होता तो आज मैं तेरे पाउँ छुले थी अरे नहीं मा मा के हाथ सिर्फ आशिर्वाद दिने के लिए होते हैं माफी मांगने के लिए नहीं जामा मंगला को दुलहन बना उसे आशिर्वाद दो वो हमेशा खुश रहे में बेच्चे देते ना तो वहाँ अच्छा होता है तो यह सूर से लवाद दूगा फिकर मत कर सूट पर यह माला कैसे पहनूंगा वैसे हैं चलो न भाबी रुद्र चलो उठो वहाँ वह इंद्रप्रताप का बेटा भी होगा जिसे देखते मेरा खून को लगता है रुद्र वहाँ मेरे बेटे का हो रहा है तुम्हारे भांजे का चल कर उसे आशिर्वाद नहीं दोगे चलो ना भाया आप चली में आता हूं तुम्हीं जोइन के साथ चलो चली मुन्ना आजे पिस्ट्रों मुबारको भाया पिए आओ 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 पहले तो गुसे में थी फिर रो रही थी फिर वो अटैची उठाके कहीं चली गई क्या हुआ भै मंगला चली गई है गोविन दादा किसी को कुछ पता नहीं चलना चाहिए मैं किसी भी तरह उसको वापस लेकर आता हूँ अब जी तो घर में नहीं है तो घर में नहीं है क्या मतलब चलो बीटिया तुम्हें ममी बूला रही है एक में ठारो मंगला का है चलो बीटिया मंगला का है चली गई अब है कहा है वो भी दीदी के पीछे चले गए मना किया था मैंने यह रिष्टा मत चोड़ो लेकिन किसी ने मेरे बात नहीं सुनी अब देख लो नतीजा रद्रपता बेग मेरेक्ट जैसा बाप वैसा बेटा वो दुलन को वेदी के आग में जोग कर चला गया था और यह दुलन को वेदी पर से भगा कर ले गया है ऐसा हो चुका है अब मैं वो वच्चा नहीं राज अमरीदा दीदी के शादी का वक्त था अब मैं दुलन को गाउं से भार ने निकलने दूगा हाँ मेरे साथ रूत्र जल्दवासी से का मतलो यह जल्दी अगर पहले कर लिए उती थी नौबत कभी नाती और आपने यहाज से कोई मत जाना मैं दुलन को भी वापस लेगा आता हूं और तुम लोग शेना यहीं पर मजाना पहले शादी की उसके बाद मातम की रूत चोड़ो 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 मंगला यह जो तुम कर रही हो गलत है प्लीज प्लीज वापस चलो मेरे साथ ठीक है मैं चलूंगी सिर्फ एक बार कह दो कि तुम ते शादी करोगे मैं मर जाओंगी लेकिन किसी और केसा शादी कभी नहीं करूंगी कभी नहीं मंगला यह शादी से सिर्फ हम खुश रह सकते हैं क्या तुम्हें दूसरों की खुश्यों की जरा भी परवा नहीं मुझे दूसरों की कोई परवा नहीं मुझे अपनी कुशी ज्यादा प्यार ही है अबे तुम प्यार के कुर्बानिया दे सकते हूं लेकिन प्यार को तो पीरेंदर परताब यह मेरा जूता उठाओ और इससे आज मुझे बहुत मारो सब के सामने मुझे आज इतना मारो के आज के बाद कोई भी मुझे अपनी बरावरी में नहीं भिटाए ताकि सारी दुनिया को पता चले के मेरा खूली गंदा है बाजू शाथ हो जाईए पीटा वो जो नाला एक निकला और आज ये पोता नहीं साब जी नहीं इस अब में अभे बाबु का कोई दोश नहीं है तुम चुप रहों गोविन नहीं रहूंगा साब जी मैं चुप नहीं रहूंगा इतने दिन अभे बाबु चुप रहे और उसका नतिजा यही हुआ कि आप उनके पीट पर भला पुरा बोल रहें उनको असली बात तो यह है कि अभए बाबु और मंगला बिटिया प्यार करते हैं एक दूसरे से शादी करने वाले थे दोनों लेकिन इतने में रिष्टा तैय हो गया मगर आप लोगों के खुशी के लिए अभए बाबु ने अपने दिल पर पत्थर रख लिया गला घोड़ दी सब्सक्राइब करते हैं और जाते वक्त यह चिटी चोड़ गई वे अने सिर्प और पहरे में लकता इनी है तो मुझे चाहते इंप प्रू अ मजब सक्राइब कि कि अब हम तु में सु कूशन पर चाहिए तू जानती हो अगर तुम घर नहीं चलोगी तो महां क्या होगा आपता है लेकिन मैंने तुम्हारा नाम अपने दिल पर लिखती है जिसे अब कोई नहीं मिटा सकता कोई नहीं अगर मैं यहां पर नहीं आता तो तो भी अपने बाप की तरह यहां से भागने के तियारी में था नहीं रूतरा को मुझे घर आता मज़रे का समझने कोशिश करूँ पश्पन से इसे दिन का मौका ठूण रहा था साले मेरे घर की भवब मदव डालता है बदो साले को पर पर जरेए अचे आ करच के लिए अढ़र घा गहाएकुए के झाल लोग सब वेसे वेसे झाल लत धु़जए वेस תब्धल लुभाई ये वेसे ये वेसे वेसे बाची!śंटinis Universe बाल्या! बाचीरा ुम Лये! बाल्या! बाचीरा! बाल्या! बाल्या! हुर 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 दिर इसे भी आर को घर करτα को जर को घर भी हुरू हुरrice काई को घर को डिल मा भूल हुर्त वी वो टो ज़ पॉग पॉगड नहाぎ में यर कुड़ जस तो आज가락 यम बंगा अगा क cafeteria आटान, आफान, आफान sådan तो आपान, आफान हम में एान, आफान वें अबे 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 यह क्या कर दो बाद चारिया दोड़े अबे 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 नाद जी लगीन करो मैं बंदा को गहर ले जाने क्रिया है था यादता हो बेटे सब चाँ गया हूँ लगर देरी से बेटे अब अपनी जान की बाजी लगाकर हम लोगों को मिलाना चाहते हो मैं आज तक प्यार करने वालों की भावनाओं को समझ नहीं पाया पहली गलती अपने बेटे के साथ कर बैठा दूसरी तुम्हारे बेटे तुमने मुझसे कहा क्यों नहीं जब मैंने तुमसे पूछा कहा क्यों नहीं के तुम मंगला से प्यार करते हो अगर बताते हैं तो क्या करते हैं अरे मार पीट और खून खराबे से जिन्दिगी की गुत्थी सुलस्ती नहीं है और उलग जाती है तू बता आज तक नफर से हमें क्या मिला अपनों को हमेशा के लिए खो दिया और अपनों से ही हमेशा दूर रहे सच्चे प्यार के आगे तो बगवान भी जुक जाते हैं पर इनसान क्या चीज़ है मंगला तुम्हारी ही घर की बहु बनेगी जहो विष्णु प्रताब जी जहो विरेन प्रताब जी अरे आए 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 राम बरम चतुरुवेदी साव आए अरे उस दिन आप लोगने मुझे पीटा तो मैं शहर चला गया था इलाज करवाने के लिए लॉट कर आया तो पता लगा कि आप लोग एक हो गये हैं राम बरम चतुरुवेदी की भवश्वानी जूटी निकल जाए मुझे अकीन नहीं होता क्या आप सचोचेंग होगे नमस्कार प्रभू अंदर तो आए बाप्रे आपने ही बोट परमानत मुझे मैं भूल नहीं सकता मैं चलता हूं अरे चतुरुवेदी जी नहीं मैं त्र अंब जल्दी से शादी का मुझे निकालदी जी निकाले तो अब तो मैं सुहाग रात का मुझे निकाले देता हूं यह रहादा ठीक है न कुछ तुम कहो कुछ रूंक है कुछ तुम कहो, कुछ रूं कहे, सुक दुक सदा, मिलके सहे इक दुझे को इतना प्यार दे, ये सांसे की जीवन वार देना कभी कुछ तुम कहो, कुछ रूं कहे, सुक दुक सदा, मिलके सहे झाओ, मिलके सहे, सुक रूं प्याओ, अिन्याओ, इन्याओ इन्याओ, जिए एक दुक दुक सिक सांसे की जीवन प्याओ, नियाओ कि दुक सुक जीवन भूं कहें मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वास्ते हम छोड़े न सच के रास्ते ना कभी हो जुदा उम्र बर साथ में हम रहे कुछ तुम कहो, कुछ हम कहे सुक दुक सदा मिल की सहे झाले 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 झाले